नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो Filmi Opinion. तो अब हम आपके लिए रिव्यू करेंगे jiocinema में रिलीज हुई एक नई ओरिजिनल फिल्म जिसका नाम है ishqenadaanreview। तो इसका डिटेल्स में रिव्यू करेंगे आपके लिए। तो रिक्वेस्ट एक ही है, वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक देखिएगा। कुछ भी अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए jiocinema में ये जो कंटेंट आई है एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट एयर हो रही है, तो आप इसको फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं। सिर्फ आपका jiocinema डाउनलोड होना चाहिए। तो कैसा रहा ये सीरीज डिटेल्स में बताएंगे। तो इसकी कहानी जो है, ये कहानी बेसिकली तीन ऐसे कपल की है जो एक्चुअली कपल तो है ही नहीं, लेकिन ये पूरे ज़िंदगी में अपना सेकंड ऑप्शन जो है उसको ढूंढ रहे हैं। लेकिन सेकंड ऑप्शन मिलने के बावजूद भी क्या उसको वो एक्सेप्ट कर पा रहा है या फिर वो उसको ठुकरा दे रहे हैं। तो ये जो कश्मकश है इसी को लेके बेसिकली ये ओरिजिनल फिल्म जो है बनाई गई है। अब दोस्तों इसमें अगर मैं सो कॉल्ड अगर कपल ना भी बोलूँ तो जो जो मतलब किरदार यहाँ पे प्ले करे, एक जो है Neena गुप्ता जी है, कंवलजीत के, सिंह के साथ जिनका थोड़ा बहुत जो है कपल जो है वो दिखाया जाएगा, जो जोड़ी है वो दिखाया जाएगा। साथ में यहाँ पे आप laradutta की बात कर सकते हैं, यहाँ पे Mohit Raina की बात कर सकते हैं। तो बहुत सारे अच्छे कलाकार इसमें है, लेकिन उनका परफॉर्मेंस और कहानी क्या उतना रंग लाती है। दोस्तों मैं अगर पॉजिटिव की कहूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इस पर्टिकुलर ओरिजिनल फिल्म से कुछ मिला नहीं है। सिर्फ एक दो चीज़ कहना चाहूँगा कि इसकी जो सीख है, जो बॉटम लाइन है कि आपको ज़िंदगी में सेकंड ऑप्शन ज़रूर मिलता है, लेकिन आप उसको ग्रैब नहीं कर पाते हो because of some blockage in your minds. तो आपको उसको क्लियर करना है और सेकंड ऑप्शन आते ही आपको उसको झपकना है। तो ये जो, जो मेन मैसेज है ये काफ़ी लाउड एंड क्लियर है और वो मुझे अच्छा लगा है। और कहानी में जो मतलब नरेशन स्टाइल है उसमें एक ठहराव है, इसमें कोई भी आप अप साइड लो साइड ऐसा कुछ नहीं दिखाया गया है। कहानी को बहुत सिंपल तरीके से और बहुत आसान तरीके से दिखाया गया है। अब दोस्तों अगर बात करते हैं इसका, इस पर्टिकुलर फिल्म की अगर नेगेटिव साइड की, तो देखिए मुझे बहुत सारा चीज़ें जो है वो नेगेटिव लगी है। देखिए ये जो फॉर्मेट है नॉर्मली इसको एंथोलॉजी फॉर्मेट के हिसाब से इसको बनाया गया है कि अलग-अलग कपल्स है वो जुड़े हुए हैं, लेकिन उनका तार जो है वो एक छोटे से, मतलब आप बोलते बोल सकते हैं एक छोटे से चीज़ के साथ वो बंधा हुआ है, लेकिन वो चीज़ उतना भी खास नहीं लग रहा है, उतना भी टेम्पटिंग नहीं लग रहा है कि वो आखिर में जानने के बाद आपको लगेगा अरे भाई ये तो कमाल हो गया, ऐसा फीलिंग नहीं आ रहा है। और जो सारे जो कपल्स है वो अपनी जो मतलब क्राइसिस है ना, वो क्राइसिस भी अच्छे तरीके से उसको लिखा नहीं गया है, सो दैट द कैरेक्टर्स जो है उसमें शेड्स उतने खास लग नहीं रहे, इस कारण से उनका परफॉर्मेंस जो है वो भी थोड़ा दबा दबा हुआ, सहमा सहमा हुआ लग रहा है। तो इसके जाके क्या होता है कि उनकी जो क्राइसिस है वो उभर के नहीं आती है। और जहाँ पे आप एक रिलेशनशिप की बात कर रहे हो, यहाँ जहाँ पे आप थोड़ा प्रॉब्लम्स की बात कर रहे हो, लेकिन वो क्राइसिस अगर उभर के नहीं आती है, वो क्राइसिस से डील करना, वो क्राइसिस के आखिर में जाके एक अल्टीमेटम में पहुंचना, वो अगर नहीं होती है तो एक कहानी जो है उसका हैप्पी एंडिंग नहीं हो सकती है। तो ये दो कहानी जो है दोस्तों इसमें वो वाला चीज़ नहीं आएगी। जब आखिर में दिखाया जाता है कि आखिर में लोग मिल जाते हैं किसी भी तरीके से, लेकिन उसकी क्राइसिस जो स्ट्रगल है वो स्ट्रगल आप महसूस नहीं कर पाओगे। दैट्स वाई दिस कैरेक्टर्स जिसके साथ आप, आप बोल सकते हो आप इसके साथ रिलेट नहीं कर पाओगे। आपको कहानी अच्छी लगेगी, देखने में अच्छे लगेंगे, लोग परफॉर्म कर रहे अच्छे लगेंगे, जो स्लो पेस जो आप बोल सकते हो एक जो अप्रोच दिया गया है वो शायद आपको थोड़ा टाइम पास लगे, लेकिन इसके साथ आप कनेक्ट नहीं कर पाओगे। और जब आप इस तरीके की कंटेंट के साथ बेसिकली द लव स्टोरीज इसके साथ कनेक्ट नहीं होते हो तो आपका वो इमोशनल जो है चीज़ें जो बाहर नहीं आती है और उसके साथ ये होता है कि आप इससे इमोशनली जुड़ नहीं पाते हो। तो यही चीज़ जो हुआ है कि दर्शकों के साथ इसका अटैचमेंट जो है वो बन नहीं पा रही है। ओवरऑल आपके पास कुछ भी नहीं है देखने के लिए, आप इसको चला के देखोगे उतना ख़राब आपको नहीं लगेगा, लेकिन ये आपको हार्ट को टच भी नहीं कर पाएगा, सिर्फ वो मैसेज के अलावा और कुछ भी आपको यहाँ पे अच्छा नहीं लगने वाला है। तो दोस्तों मेरे लिए काफ़ी एवरेज सा एक सीरीज़ है, जबकि मैंने Mohit Raina या फिर मान लीजिए laradutta, Neena Gupta देखने के बाद मुझे लगा था कि ये काफ़ी अच्छा हो सकता है, लेकिन मेरे लिए काफ़ी हार्ट ब्रेकिंग है ये पर्टिकुलर सीरीज़। तो दोस्तों यही था बेसिकली मेरा रिव्यू अबाउट इश्क नादान। तो कैसा लगा आपको मुझे कमेंट में आके बता सकते हो, और कुछ भी अगर आपके आप इस वीडियो के साथ एग्री करते हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।